हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि wamp server को download कैसे किया जाता है और उसको अपने पीसी में इंस्टॉल कैसे किया जाता है, इसके बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, गूगल क्रोम इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे ये गूगल क्रोम ये ओपन किया। इसके बाद यहाँ पे हम wamp server ये लिखेंगे। ये देखो wamp server डॉट कॉम ये लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे। ये देखो ये स्क्रॉल किया। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है wamp server 64 बिट्स और दूसरा यहाँ पे दिया गया है wamp server 32 बिट्स। अब हमने ये चेक करना है कि हमारा जो पीसी है 64 बिट्स का है या 32 बिट्स का है। अगर हमारा पीसी 64 बिट्स का है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद हम सीधा यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो डायरेक्ट यहाँ पे दिए गए हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे wamp server की यहाँ पे डाउनलोडिंग हो रही है। तो wamp server यहाँ पे download हो गया है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ करेंगे। ये मिनिमाइज़ किया। इसके बाद यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे हम यस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पे हम इंग्लिश ही रहने देंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये लाइसेंस एग्रीमेंट ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम I accept the agreement यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे इंफॉर्मेशन डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसको हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। ये देखो स्क्रॉल किया। स्क्रॉल करने के बाद हम यहाँ पे B C eleven package visual C plus plus two zero one two update four यहाँ पे हम इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद इसको हम यहाँ पे मैक्सिमाइज करेंगे। इसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट लैंग्वेज इंग्लिश, ये हम यहाँ पे इंग्लिश इसको ही रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पे download पे क्लिक करेंगे। Download पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएंगे। तो हम यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है sixty four dot E X E, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे फाइल डाउनलोडिंग हो रही है। डाउनलोडिंग होने के बाद यहाँ पे ओपन फाइल यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे I agree to the licence terms and condition, ये इसको यहाँ पे चेक करेंगे। चेक करने के बाद ये इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक करने के बाद सेटअप सक्सेसफुल यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ये इसको क्लोज करेंगे।
इसके बाद हम यहाँ पे visual C plus plus two zero one three इसके यहाँ पे नीचे लिंक दिया गया है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट यहाँ पे आगे लिंक दिया गया है, इसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे ये फाइल डाउनलोडिंग होगी। ये फाइल यहाँ पे डाउनलोडिंग हो गई है। इसके बाद यहाँ पे हम ओपन फाइल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटअप सक्सेसफुल यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद इसको क्लोज़ करेंगे। इसके बाद इसको मिनिमाइज़ करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे visual C plus plus two zero one five, इसके बाद two zero one nine sixty four dot E X E यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये फाइल यहाँ पे डाउनलोडिंग हो रही है। तो ये देखो, ये यहाँ पे download हो गया है। इसके बाद यहाँ पे हम ओपन फाइल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये I agree to the licence terms and condition यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटअप सक्सेसफुल यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद इसको क्लोज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम इसको बंद करेंगे। यहाँ पे इसको कैंसिल किया। कैंसिल करने के बाद हम अपने कंप्यूटर को दोबारा रीस्टार्ट करेंगे। यहाँ पे यस पे क्लिक किया। इसी को रीस्टार्ट करने के बाद हम यहाँ पे जाएंगे दिस पीसी। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे download यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये नीचे यहाँ पे आ जाएगा wamp server, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ये क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा। इसके बाद लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम इंग्लिश इसको ही रहने देंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये licence agreement dialog box open हो जाएगा। यहाँ पे हम I accept the agreement यहाँ पे इसको चेक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ये सी wamp server 64 यहाँ पे आ जाएगा, तो इसको हम बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे रहने देंगे। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये आ जाएगा। आने के बाद हम सीधा यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। सेलेक्ट स्टार्ट मेन्यू फोल्डर, तो इसी को हम यहाँ पे रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे रेडी टू इंस्टॉल, तो हम यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। ये देखो इंस्टॉल लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे सेटअप डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे I explore dot E X E Internet Explorer will be used as browser by WAMP server. अगर हम यहाँ पे इंटरनेट एक्सप्लोरर का यूज़ करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे। अगर हम यहाँ पे कोई दूसरा ब्राउज़र यूज़ करना चाहते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है do you want to choose another browser install on your system, तो हम यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम सी यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे प्रोग्राम फाइल यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे गूगल पे क्लिक करेंगे। गूगल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्रोम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एप्लीकेशन इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्रोम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अगर हम यहाँ पे टेक्स्ट एडिटर के तौर पर नोटपैड को रखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे। अगर हम यहाँ पे टेक्स्ट एडिटर के तौर पर कोई दूसरा एडिटर यूज़ करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे। हम यहाँ पे नोटपैड का यूज़ करेंगे। यहाँ पे नो पे क्लिक किया। नो पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे इंस्टॉलिंग हो रही है। इसके बाद यहाँ पे इंफॉर्मेशन ये आ जाएंगी। तो यहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। इसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक किया। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे completing the WAMP server 64 setup wizard, तो यहाँ पे ये मैसेज आ जाएगा। इसके बाद हम इसको फिनिश पे क्लिक करेंगे। ये देखो फिनिश यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे wamp server का जो आइकन है यहाँ पे डेस्कटॉप पे आ जाएगा। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ये देखो क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पे हम यस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे wamp server नीचे यहाँ पे आ जाएगा। ये ये देखो यहाँ पे wamp server आ गया है। तो ये देखो यहाँ पे wamp server ग्रीन कलर में है। इसका मतलब ये है कि ये रनिंग कंडीशन में है। अगर यहाँ पे wamp server रेड कलर में होता तो इसका मतलब ये है कि नॉट रनिंग कंडीशन में। तो अगर नॉट रनिंग कंडीशन में है तो हम यहाँ पे wamp server को रन नहीं कर सकते हैं। अगर ग्रीन कलर में है तो इसका मतलब ये है कि ये यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है। तो अब हम यहाँ पे wamp server पे कुछ भी काम कर सकते हैं। तो इस तरह से हम wamp server को download करके अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि wamp server को download कैसे किया जाता है और उसको इंस्टॉल कैसे किया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।